तो चलिए अब एक मश्क करते हैं। कंडीशनल्स पर मबनी इन जुमलों को हमने दिए गए इन वर्ब्स की मदद से मुकम्मल करना है। हमारे पास चॉइसेस हैं help, sell, play, go, invite. Help यानी मदद करना, सेल यानी बेचना, प्ले खेलना, गो जाना, इनवाइट यानी दावत देना। शुरू करते हैं number one, if I see Aslam I blank him to dinner tomorrow. यानी अगर मुझे असलम दिखाई दिया तो मैं उसे कल के खाने पर मदऊ करूँगा। तो इस ब्लैंक में क्या आना चाहिए? आइल इनवाइट, बिल्कुल ठीक। If I see Aslam, I'll invite him to dinner. Next, if I blank out, I'll turn, turn off the TV. यानी अगर मैं बाहर गया तो मैं टीवी को बंद कर दूंगा। तो खाली जगह पर क्या आएगा? गो, बिल्कुल ठीक। If I go out, I'll turn off the TV. Next, if you blank tricks on people, they will not trust you again. यानी अगर तुम लोगों के साथ मकर करोगे यानी चालें चलोगे तो वो तुम्हारा एतबार नहीं करेंगे। माफ़ कीजिएगा, वो दोबारा तुम्हारा एतबार नहीं करेंगे। तो खाली जगह पर आएगा if you, बिल्कुल सही, play. If you play tricks on people, they will not trust you again. Next, if the farmer blank all his kiwi fruit in the market, he will be very pleased. यानी अगर किसान ने अपना तमाम कीवी फ्रूट मंडी में बेच दिया तो वो बहुत खुश हो जाएगा। तो यहाँ क्या आएगा? If the farmer, बिल्कुल ठीक, यहाँ आएगा if the farmer sell. If the farmer sell all his kiwi fruit in the market, he will be very pleased. Next, I'll blank you with your homework if I can. यानी मैं तुम्हारी होमवर्क में मदद करूंगा अगर मैं कर सका। तो ब्लैंक में आएगा हेल्प, बिल्कुल ठीक। I'll help you with your homework if I can. I'll short form है I will की। तो आप देख सकते हैं इन तमाम जुमलों में ऑक्सिलरी वर्ब will का इस्तेमाल किया गया है, जिसे मेन क्लॉज में इस्तेमाल किया गया है, जबकि हर कंडीशन क्लॉज या फिर if clause के अंदर जो वर्ब इस्तेमाल किया गया है वो है प्रेजेंट सिंपल फॉर्म में, जैसे कि सी, गो, प्ले, सेल और हेल्प। तो क्या आप बता सकते हैं कि ये तमाम जुमले कंडीशनल सेंटेंसेस कौन सी टाइप है? बिल्कुल ठीक, ये हैं टाइप वन सेंटेंसेस, यानी इन जुमलों में जो कंडीशन या शर्त बताई जा रही है उसका पूरा होना एंड मुमकिन है। तो ये थी कंडीशनल सेंटेंसेस की मुख्तलिफ इकसाम और उनसे मुतालिक एक मश्क। अब आप इस वीडियो को रिप्ले कीजिए और इसके साथ साथ पढ़ने और समझने की कोशिश जारी रखिए।